नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है वो आता है Ionic Polymerization कितने टाइप का होता है। तो जो Ionic Polymerization है ये हमारे पास दो टाइप का होता है, cationic और Anionic Polymerization. इसमें मतलब जब Ionic Polymerization हम करेंगे तो इसमें जो रिएक्टिव इंटरमीडिएट बनेगा वो कार्बोकैटायन बनेगा और कार्बो एनायन बनेगा। Cationic Polymerization क्या होता है, ये एक ऐसे टाइप का Polymerization होता है, मतलब this polymerization occur in presence of acid. जो cationic Polymerization होता है ना ये एसिड की प्रेजेंस में होता है, मतलब ये जो Polymerization का प्रोसेस होगा ये एसिड की प्रेजेंस में होगा। H two S O four, H F, B F three, S N C L four, A L C L four etcetera. Cationic catalyst जो होते हैं वो इलेक्ट्रोफिलिक रिएजेंट होते हैं। इलेक्ट्रोफिलिक रिएजेंट का मतलब होता है जिनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है बट इलेक्ट्रॉन की जिनके ऊपर डेफिशिएंसी पाई जाती है। This acquire share pair of electron, मतलब ये क्या करेगा कि जब हमारी इथीन मॉलिक्यूल के पास आएगा, ठीक है, इथीन मॉलिक्यूल नहीं, C H two C H, यहाँ पे कोई भी, अ, जी ग्रुप लगेगा, इसके पास जब इस ग्रुप के पास जब ये इलेक्ट्रोफिल आता है तो यहाँ से क्या करेगा, पाई इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेगा। पाई इलेक्ट्रॉन को मतलब, अ, this acquire share pair of pi electron को एक्वायर कर लेगा इस डबल बॉन्ड वाले मोनोमर से। पाई इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, अपनी तरफ क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा। तो हमारे पास cationic Polymerization occur in mainly तीन स्टेप के अंदर ये रिएक्शन होती है। फर्स्ट स्टेप आता है चेन इनिशिएशन स्टेप, दूसरा स्टेप आता, स्टेप आता है chain propagation step, chain propagation step और थर्ड आता है चेन टर्मिनेशन स्टेप। ठीक है, तीन स्टेप में कंप्लीट है। तो सबसे पहला स्टेप आता है चेन इनिशिएशन स्टेप। इस स्टेप में हम क्या करेंगे, एसिड कैटलिस्ट का यूज़ करेंगे। एसिड कैटलिस्ट हम कह रहे थे ना कि इस ये cationic Polymerization के अंदर हम एसिड कैटलिस्ट का यूज़ करेंगे। क्यों यूज़ करेंगे, क्योंकि उस एसिड कैटलिस्ट से हम एक प्रोटॉन को निकाल लेंगे, एक प्रोटॉन को क्या करेंगे, बाहर निकालेंगे। तो इसका मैकेनिज्म किस प्रकार से होता है वो देखिए। चलिए, cationic Polymerization का पहला स्टेप आता है chain, chain initiation step. What is the chain initiation step, क्या होता है चेन इनिशिएशन स्टेप, क्या होता है चेन इनिशिएशन स्टेप? वो स्टेप होता है जो मतलब हम एक ऐसे कैटायन को प्रोड्यूस करेंगे इसमें जो आगे चल के चेन की रिएक्शन को इंक्रीज़ करने का काम करेगा। जैसे कि इस, ये जो रिएक्शन होती है cationic Polymerization में, सबसे पहले हम एसिड को लेंगे, जैसे कि हम ले, हमने ले लिया H two S O four. अब इस H two S O four को ब्रेक डाउन कर देंगे, ब्रेक डाउन करके इसमें से हम क्या ले लेंगे, एक प्रोटॉन को बाहर निकाल लेंगे। ठीक है, प्रोटॉन क्या है, एक इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, मतलब इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ गया, प्लस में H S O four negative ये क्या करेगा, एक्वायर कर लेगा। ठीक है, ऐसे ही एच एफ से मान लो एच एफ से, एच एफ आपका एसिड है, इससे हम एक प्रोटॉन को बाहर निकालेंगे, फ्लोरीन के ऊपर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा।
ऐसे ही आप, आप और स्टेप्स के साथ भी, मतलब जो एसिड, हम एसिड कैटलिस्ट का यूज़ करते हुए वहाँ से पहले फर्स्ट स्टेप आता है कि हम यूज़ करेंगे एसिड का, एसिड का यूज़ करेंगे और वहाँ से क्या करेंगे, एक प्रोटॉन को बाहर निकालेंगे, एसिड का यूज़ करते हुए प्रोटॉन को बाहर निकालेंगे। अब इसमें दूसरा स्टेप क्या होता है कि इस प्रोटॉन का अब हम यूज़ करेंगे, इस प्रोटॉन का हम क्या करेंगे, यूज़ करेंगे। कैसे यूज़ करेंगे कि मान लो जो आपके पास एच पॉजिटिव है, इसको आप मान लो वाई, <clears throat> क्या मान लो, वाई मान लो, ठीक है, इसको आप मान लो वाई ऐसे, और इस वाई की रिएक्शन आप किसके साथ करवाओगे, एक डबल बॉन्ड वाले मोनोमर के साथ करवाओगे, C H two double bond C H, और यहाँ पे आपका एक ग्रुप लग जाएगा जी। जी ग्रुप आपके पास क्या होगा, रिलीजिंग करने वाला हो, इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप, या फिर आप बोल सकते हो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप। मतलब इस डबल बॉन्ड वाले मोनोमर के साथ साथ ये कंडीशन है, ज़रूरी है कि इसके साथ हम एक ऐसे ग्रुप को लगा दें जो इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी को इस इथीन के ऊपर क्या करे, इंक्रीज़ करता जाए, ठीक है, क्या करेगा, इंक्रीज़ करेगा इसके ऊपर, इसके ऊपर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज़ करेगा तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन बहुत ज़्यादा हो जाएंगे, ठीक है। अब ये वाला बॉन्ड क्या करेगा, इसको इलेक्ट्रॉन देगा, मतलब ये ग्रुप इसको क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन देगा, तो यहाँ वाई ग्रुप इसके साथ अटैच होगा, सी एच टू सी, और यहाँ पे एच इसके ऊपर क्या होगा, एक कार्बोकैटायन जनरेट हो जाएगा ड्यू टू डोनेशन के कारण, ठीक है। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये आपका जी ग्रुप है। तो हमने देखा कि यहाँ पे क्या प्रोड्यूस हुआ है, कार्बोकैटायन इंटरमीडिएट, सॉरी कार्बोकैटायन प्रोड्यूस हुआ है, या फिर इसको हम कह सकते हैं कि यहाँ पे कैटायन आपका प्रोड्यूस हो चुका है। कैटायन का मतलब पॉजिटिव चार्ज वाला आपके पास प्रोड्यूस हो चुका है। दूसरा स्टेप आता है तो आपके पास ये जी ग्रुप होगा ना, ये इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप होगा, जैसे कि कोई भी मिथाइल ग्रुप लग जाए, O C two H five group लग जाए एक्सेट्रा। दूसरा ग्रुप आता है आपका जो चेन प्रोपगेशन होता है। चेन प्रोपगेशन स्टेप एक ऐसा स्टेप होता है जहाँ पे मतलब जब आप इस कार्बोकैटायन का यूज़ करोगे इन द रिएक्शन के अंदर, तो ये आगे चल के आपकी रिएक्शन को, आपकी जो चेन है उसको क्या करेगा, प्रोपगेट करवाने का काम करवाएगा। क्या करवाएगा, प्रोपगेट करवाएगा। Y C H two C H positive G group है। जब आपके, आप इसके पास किसी भी इथीन ग्रुप को लेके आओगे वापस से, ठीक है, मतलब इस मोनोमरिक यूनिट को ऐसे रिपीट मोनोमरिक यूनिट को फिर से इसके पास लेके आओगे, तो ये वाला इसको डोनेट कर देगा बॉन्ड, ठीक है, डोनेट करेगा तो Y C H two C H two C H और यहाँ पे जी ग्रुप होगा एक, मतलब पहले इंटरमेडिकेट बनेगा इसमें, और C H two single bond C H two यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आएगा और ये बन जाएगा जी। अब इन दोनों की क्या होगी, एडिशन हो जाएगी, मतलब अब ये दोनों ग्रुप जुड़ जाएंगे। C H two सी एच का ग्रुप होगा, N mono N number of unit होगी, C H two C H two G group यहाँ पे लगा होगा, ये भी जी ग्रुप लगा होगा, यहाँ पे ये पॉजिटिव चार्ज जनरेट हो गया। ये बोलते हैं, ये आपके पास क्या है, एक ऐसा स्टेप है जहाँ पे आपकी चेन जो है आगे बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, प्रोपिगेट कर रही है। ऐसे ही आप इसमें फिर से अगर किसी C H two double bond carbon C H group और यहाँ पे इसके साथ कोई इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप लगा हो, इसको फिर से ऐड करोगे तो ये रिएक्शन आगे और बढ़ जाएगी, मतलब ये आपकी जो चेन है ना ये आगे क्या हो जाएगी, और प्रोपिगेट हो जाएगी। अब थर्ड स्टेप आता है आपके पास chain termination step. Chain termination step एक ऐसा स्टेप होता है जिसके बाद आपकी रिएक्शन वहीं की वहीं स्टॉप हो जाएगी, उसको बोलते हैं बोलते हैं चेन टर्मिनेशन। अंदर देखो लास्ट प्रोपिगेशन वाले स्टेप में आपको ये मोनोमरिक यूनिट ऑब्टेन्ड हुई थी, C H two C H यहाँ पे नंबर होगा, एन नंबर हो गए, C H two C H two ये जी ग्रुप हो गया, मतलब एन नंबर इसलिए कह, कह दिया, लगा दिया हमने क्योंकि ऐसे ही ये रिपीट होती चलती है, रिपीट होती है। यहाँ पे हो गया पॉजिटिव चार्ज, ठीक है, क्या हो गया, पॉजिटिव चार्ज गया। इसके अंदर आप क्या करवाओगे, प्रोटोनेशन करवाओगे, मतलब एच पॉजिटिव को ऐड करवाओगे इस रिएक्शन के अंदर, ठीक है। इसके अंदर क्या करवाओगे, एच पॉजिटिव, सॉरी एच को बाहर निकालो, सॉरी यहाँ पे मिस्टेक कर दी है, सी एच टू ग्रुप नहीं था ये आपका only for C H group था, ठीक है। अब आपको क्या करवाना है, डिसप्रोटोनेशन करवाना है। डिसप्रोटोनेशन का मतलब है इस वाले ग्रुप में से आपको अब एक हाइड्रोजन को बाहर निकालना है, जिससे आपकी रिएक्शन जो है आगे स्टॉप हो जाएगी। मतलब यहाँ से आप एक हाइड्रोजन को बाहर निकालोगे तो यहाँ पे डबल बॉन्ड को एक्वायर कर लेगा, तो डबल बॉन्ड एक्वायर करने के बाद आपके पास आपकी यूनिट कुछ इस प्रकार से आएगी, वाई ग्रुप है, C H two C H का ग्रुप होगा, यहाँ पे ये जी ग्रुप है, एन नंबर के अंदर यूनिट होगी, C H double bond C H हो गया और जी ग्रुप। अब ये समझ लो कि ये आपकी जो मोनोमर था, ये आ, आप अभी जो ये बना हुआ Polymer है या ठीक है, ये आगे क्या करेगा, रिएक्शन ही नहीं करेगा, क्योंकि इसका जो ये बाइंडिंग साइट है ये क्या हो चुका है, बंद हो चुका है, एक प्रकार से लॉक हो चुका है। इसको बोलते हैं चेन टर्मिनेशन स्टेप बोलते हैं, ठीक है। इसमें ये कह सकते हैं कि this type of polymerization is successful, मतलब ये एक ऐसे टाइप की Polymerization होती है, ये तभी सक्सेसफुल होगी जब आप अपने इथीन के मॉलिक्यूल के साथ, मतलब आपने इथीन मॉलिक्यूल लिया, C H two double bond C H group है, इसके साथ जब आप इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप को साथ में लोगे ना, तभी आपकी ये रिएक्शन होगी, ठीक है। इससे एक क्वेश्चन अराइज होता है कि क्यों कोई cationic Polymerization सिंपल एल्कीन में नहीं होता है, क्योंकि उसके पास वो सिंपल एल्कीन के अंदर वो रिएक्शन कभी नहीं हो, cationic.
Polymerization एल्कीन से प्रोड्यूस नहीं होगा, क्योंकि सिंपल एल्कीन में जी ग्रुप अगर हम नहीं लगाएंगे, जी ग्रुप का काम क्या होता है, इलेक्ट्रॉन को डोनेटिंग करने का। अगर ये इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग नहीं होगा तो यहाँ पे कार्बोकैटायन जनरेट नहीं होगा। This type of polymerization successfully तभी होगी जब हम इसके साथ इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप लगाएंगे। डबल बॉन्ड वाले मोनोमर के साथ जब आप इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप को लगाओगे तभी आपकी ये रिएक्शन सक्सेसफुल होगी। इसके कारण क्या होगा कि ये स्टेबल कार्बोकैटायन की फॉर्मेशन करेगा। But this process is not occur in ethene, but ये जो प्रोसेस है इथीन के अंदर नहीं होता है, कि ये जो प्रोसेस है इथीन वाले इथीन के अंदर नहीं होता है। इथीन अगर आपको इथीन के अंदर ये कह देगा ना कि cationic Polymerization करके दिखाओ, तो आगे आपको लिखना होगा कि कोई रिएक्शन नहीं होगी, नो रिएक्शन, ठीक है। अगर आप रिएक्शन करवाओगे तो आपको C H two carbon double bond C H group के साथ आपको एक ऐसा ग्रुप लगाना होगा जो इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी को यहाँ पे इंक्रीज करे। G group is very well necessary है टू फॉर्म स्टेबल कार्बोकैटायन को बनाने के लिए, ठीक है। रिएक्शन आपकी आइसो ब्यूट आइसोब्यूटाइलिन की प्रेजेंस में हो सकती है, मतलब ये कंडीशन है कि आगे आपका प्रोटोनेशन होगा, प्रोटोनेशन होगा तो ये आगे आपकी रिएक्शन जो है कंप्लीट होगी। नेक्स्ट जो वीडियो होगा वो Anionic Polymerization के अंदर होगा, उसमें भी वही स्टेप चलेंगे। जैसे कि Anionic Polymerization में सबसे पहला स्टेप, इसमें क्या होगा कि हम कैटाइन को मतलब एनायन को प्रोड्यूस करेंगे। चलिए अब इसी वीडियो के अंदर हम एनायनिक को भी डिस्कस कर देते हैं। These Polymerization अकर, मतलब ये एक ऐसे टाइप का polymerization process of formation of carboanion जो किसको बनाता है, कार्बोएनायन को बनाता है, ठीक है। ये एक ऐसे टाइप Polymerization होता है जो कार्बोएनायन की फॉर्मेशन करता है। इसमें मेनली तीन स्टेप होते हैं, चेन इनिशिएशन, प्रोपिगेशन और टर्मिनेशन, ठीक है। वहाँ पे हमने क्या लिया था कि वो कार्बो, कार, कार्बो cationic Polymerization के अंदर क्या लिया था कि जो इलेक्ट्रोफिलिक है, मतलब जो आपका cationic कैटालिस्ट है उसके अंदर आपका इलेक्ट्रोफिलिक रिएजेंट होगा। But in the condition of the Anionic Polymerization के अंदर आपका क्या होगा, एक न्यूक्लियोफिलिक रिएजेंट होगा जिसके जिसके पास क्या है, इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज होती है। जो न्यूक्लियोफिल है वो इलेक्ट्रॉन रिच होता है। सपोज that nucleophile को आप किससे रिप्रेजेंट करोगे, जे से। जे के पास क्या है, इलेक्ट्रॉन रिच है, मतलब ये एक इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज है। जब ये आपके डबल बॉन्ड वाले मोनोमर को, डबल बॉन्ड वाला मोनोमर है, ठीक, वो वाले मोनोमर में जो ये जी ग्रुप है, ये उस कंडीशन में cationic वाली कंडीशन में तो क्या होता है, इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप होता है, बट इस कंडीशन में ये क्या होता है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, जो इस रिंग से इलेक्ट्रॉन को खींचने का काम करता है। खींचने का काम करेगा तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी होगी, इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी होगी तो ये न्यूक्लियोफिल क्या करेगा, इसको इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा। Cationic वाले के अंदर तो हमने एरो क्या दिया था, मतलब इससे अपोजिट इस साइड वाले इस साइड में एरो था, और एनायनिक के अंदर क्या है कि न्यूक्लियोफिल का एरो।
बॉन्ड वाली मोनोमर की यूनिट की तरफ है, मतलब एरो इस साइड है, क्योंकि ये एक इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज है, मतलब इलेक्ट्रॉन रिच है, तो यहाँ पे आपका कार्बो एनाइन की फॉर्मेशन होगी, यहाँ पे नेगेटिव चार्ज जनरेट हो जाएगा। जे जो है वो आपका क्या है, इलेक्ट्रॉन रिच मॉलिक्यूल है, जिसको हम न्यूक्लियोफिल बोलेंगे। इसके पास मतलब डबल बॉन्ड वाली जो इथीन है उसके साथ जो मोनोमर लगा होगा, ठीक है, जो मोनोमर लगा हुआ लगा हुआ होगा ना, उसके साथ जो जी ग्रुप है वो क्या होगा, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, जो इससे इलेक्ट्रॉन को खींचने का काम करेगा, खींचने का काम करेगा। और ये जो ग्रुप होंगे जैसे कि C H C six H five group लगा होगा, C O O R group लगा होगा, ये क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन मतलब रिंग के ऊपर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी को डिक्रीज करने का काम करते हैं। Carboanion catalyst are nucleophilic reagent होते हैं। दीज रिएक्शन किसकी प्रेजेंस में होती है, वो रिएक्शन जो अपनी cationic cationic Polymerization रिएक्शन थी वो किसकी प्रेजेंस में हुई थी, एसिड की प्रेजेंस में हुई थी। और बट जो आपकी Anionic Polymerization है, these reaction occur in presence of base की प्रेजेंस में, मतलब आपकी जो ये रिएक्शन होगी बेस की प्रेजेंस में होगी। जैसे कि K N H three ammonia molecule है, लिथियम अमाइन मॉलिक्यूल हो गया, एम ब्यूटाइल लिथियम मॉलिक्यूल हो गया, ठीक है, ये वाले आपके ग्रुप है जो कि जिनकी रिएक्शन किसकी प्रेजेंस में होगी, बेस की प्रेजेंस में पाई जाएगी। चेन प्रोपगेशन स्टेप क्या होता है, कार्बो एनायन चेन प्रोपगेशन स्टेप में क्या होता है, ये तो आपका क्या था, चेन इनिशिएशन स्टेप था, जिसमें आपका न्यूक्लियोफिल डबल बॉन्ड वाले डबल बॉन्ड वाली मोनोमरिक यूनिट के ऊपर अटैक करके इसको इलेक्ट्रॉन देगा, जिससे कार्बो एनायन की फॉर्मेशन हुई, मतलब ये आपका चेन इनिशिएशन इनिशिएटर वाला मोनोमर जनरेट हो चुका है। अब ये इसका यूज़ हम आगे किसके लिए करेंगे, चेन को आगे बढ़ाने के लिए करेंगे। जो आपके पास एनायन था इसकी reaction C H two double bond C H और जी ग्रुप, मतलब इस मोनोमर के साथ होगी, तो ये आगे रिएक्शन करेगा, ठीक है, जिससे आपकी रिएक्शन यहाँ पे जी ग्रुप लग जाएगा, C H two C H और यहाँ पे G group, N number of monomer, N number लगाया गया है कि ऐसे ही ये रिपीट होता रहेगा। C H two single bond C H और ये जी ग्रुप हो गया, यहाँ पे भी कार्बो एनायन की क्या हो गई है, यहाँ पे भी कार्बो एनायन आपका जनरेट हो गया है, ठीक है। ये था आपका चेन प्रोपगेशन स्टेप। अब इसी चेन प्रोपगेशन स्टेप को हमें कौन से स्टेप में लेके जाना है, चेन टर्मिनेशन स्टेप के अंदर लेके जाना है कि अब हमें रिएक्शन को क्या करवाना है, आगे स्टॉप करवाना है। चेन टर्मिनेशन टर्मिनेशन स्टेप होता है कि जो अपने पास पीछे जो कार्बोएनाइन जनरेट हुआ था उसके अंदर हम क्या कर देंगे, एक प्रोटॉन को ऐड कर देंगे। प्रोटॉन को ऐड करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, सी एच टू यहाँ पे था, इसके पास इलेक्ट्रॉन रिच है, मतलब इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं, एच पॉजिटिव क्या है, जिस इलेक्ट्रोफिल है, जिसके पास इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी है, ये इसके ऊपर अटैक करेगा तो आपके पास जेड ग्रुप होगा, एन नंबर के अंदर आपके पास जो मोनोमेरिक यूनिट थी वो है ही, और C H two C H two C H two G group, मतलब ये रिएक्शन आपके आगे चुकी है। यहाँ पे सी एच टू ग्रुप आ गया है। अब यहाँ पे ना तो कोई एनायन है, ना कोई कैटायन है, ना कोई रेडिकल है, तो रिएक्शन अब आगे क्या हो जाएगी, स्टॉप हो जाएगी। इसका मतलब है कि अब आगे रिएक्शन होगी ही नहीं, मतलब रिएक्शन ही नहीं होगी आगे। नेक्स्ट जो वीडियो होगा वो हमारा जिगलर नाटा कैटलिस्ट के ऊपर होगा और कोऑर्डिनेशन Polymerization के ऊपर होगा। Thank you.